Hello students, how are you? So मैं ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो गेट क्वालिफाई किए हैं और jest का एग्जाम दिए हैं, एंड आफ्टर देन वो इंटरव्यू के लिए अपियर होंगे for admission into M Tech and Ph D. So मुझे अपॉर्चुनिटी मिली है बहुत सारे फैकल्टीज से बात करने की, और जब मैंने उनसे बात की कि किस तरह की क्वालिटी स्टूडेंट्स के अंदर होनी चाहिए, तो मैं एक फाइनल कंक्लूजन पर पहुँचा हूँ और मैं आपके साथ वो फाइनल कंक्लूजन शेयर कर रहा हूँ। सो इन जनरल इंटरव्यू को लेकर बहुत सारे मिथ होते हैं कि टीचर आपके अंदर कुछ बहुत ही स्पेशल क्वालिटी ढूंढ रहे हैं और बहुत ही आउट ऑफ वे जाकर के कुछ ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, but this is completely false. जब मैंने उनसे बात की और उनसे पूछा कि किस तरह के स्टूडेंट्स वो चाहते हैं और आपका फोकस कहाँ होता है, so most of the faculties into the prestigious institute जैसे आईएससी बेंगलोर, आईआईटीज, आईजर्स, इन सारे जगह पर उन्होंने सिंपली कहा कि उनकी फोकस मेनली तीन चीजों पर होती है। First thing is fundamental concept, second is ability to learn advance topic, and third is attitude. So इसका मतलब क्या है और इसे हम किस तरह से समझ सकते हैं? सो, आपको पूरे इंटरव्यू का प्रोसेस समझना होगा कि इंटरव्यू की प्रोसेस कैसे होती है। सो, जैसे ही आप इंटरव्यू बोर्ड के सामने जाएँगे, देन वो आपसे पूछेंगे आपकी ब्रीफ इंट्रोडक्शन, और आपकी ब्रीफ इंट्रोडक्शन के बाद वो आपसे पूछेंगे आपका favourite topic. So now ball is in your court. तो जब बॉल आपकी कोर्ट में है और आप अपना फेवरेट टॉपिक कहोगे तो आपकी इंटरव्यू वहीं से शुरू होगी। और जब आपने किसी टॉपिक को अपना फेवरेट टॉपिक कहा है तो निश्चित रूप से उस टॉपिक में उनकी एक्सपेक्टेशन आपसे ज्यादा होगी। और वो इंटरव्यू कभी भी बहुत बड़ी सवाल से नहीं करते हैं, वो इंटरव्यू बहुत ही बेसिक और फंडामेंटल क्वेश्चन से करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कहा है कि quantummechanics आपकी फेवरेट टॉपिक है और उसमें आप बात करना चाहते हो, then they will ask you the wave function for particle in box, the uh, to plotting the wave function for harmonic oscillator, some basic integration of expectation value, some rules and postulates of quantummechanics. चूँकि आपने इसे अपना फंडामेंटल और अपने अपना बेस्ट टॉपिक कहा है, तो आप इस फंडामेंटल क्वेश्चन को गलत नहीं कर सकते हो, क्योंकि अगर आप इसे ही गलत कर रहे हो तो निश्चित रूप से आगे की प्रिपरेशन तो आपकी सही नहीं है।
So most of most important thing है कि आप जो भी टॉपिक तैयार करें उसके फंडामेंटल्स को आप बहुत अच्छे से तैयार करें। फॉर एग्जांपल, अगर आप electromagnetictheory को प्रिपेयर करते हैं तो ऑब्वियसली मैक्सवेल इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके सारे फॉर्म आपको पता होना चाहिए। अगर आप सॉलिड स्टेट प्रिपेयर करते हैं तो बैंड थ्योरी, ब्रेविस लैटिस का डेफिनेशन, डेंसिटी ऑफ स्टेट, ये सारी चीज पता होनी चाहिए। अगर आप mathematicalphysics की बात करते हैं तो निश्चित रूप से मैट्रिसेस के आइगन वैल्यू निकालना, बेसिक डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। और जब आप इनका आंसर देते हैं तो फिर वो धीरे-धीरे उसके रेंज को बढ़ाते जाते हैं, उसकी टफनेस लेवल बढ़ाते जाते हैं। So first thing is that you have to always approach your interview with the fundamental concept. आप इससे बचकर नहीं जा सकते हो। And second thing what I have found that ability to learn advanced topic. Now आप चूंकि रिसर्च करने जा रहे हो, हायर स्टडीज के लिए जा रहे हो, तो निश्चित रूप से आपको एडवांस और रिसर्च बेस्ड टॉपिक के अंदर जाना होगा। और वहां पर जो बोर्ड बैठी होती है वो जस्ट ये देखना चाहता है कि सडनली आपको कोई ऐसा प्रॉब्लम दिया जाए जो शायद आपने नहीं किया है, तो आप किस तरह से उसे अप्रोच करते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कह सकता हूं कि आपने quantummechanics अपना फेवरेट टॉपिक कहा है और आपसे हार्मोनिक ऑसिलेटर के सारे सॉल्यूशन करवाए गए, और सडनली आपसे कहा गया कि अब आप हाइड्रोजन एटम के सॉल्यूशन कीजिए और आपने उसे प्रिपेयर नहीं किया है, तो फिर क्या करना चाहिए? देन उस समय आपको निश्चित रूप से उनसे हिंट मांगनी चाहिए। कभी भी गिव अप करने की जरूरत नहीं है। बेसिक हिंट के बेस पर वो जो भी आपको हिंट दें, उस हिंट को समझना, उस हिंट को एक्सेप्ट करना और उसके बेसिस पर स्टेप बाय स्टेप आपको बढ़ना चाहिए। मेनली वहां पर बैठे जो फैकल्टीज होते हैं वो ये देखना चाहते हैं कि आप उनकी बातों को समझ रहे हो कि नहीं, और उनकी बातों को अगर समझ रहे हो तो उसे इंप्लीमेंट कर पा रहे हो कि नहीं। कहीं आप सारा चीज रट रटा करके तो नहीं आए हुए हो, आपका माइंड ओपन है या नहीं। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिसर्च के लिए और हायर स्टडीज के लिए। सो फैकल्टीज हमेशा वैसे स्टूडेंट को लेने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज आपने solidstatephysics को अपना फेवरेट कहा है और आप बैंड थ्योरी बहुत अच्छे से तैयार करके गए हो, और सडनली किसी एक फैकल्टी ने उसमें कहा कि चलिए हम यहाँ पर एक ऐसा बैंड बनाते हैं जो कि डिराक डेल्टा पोटेंशियल से बना और वो पीरियोडिक सिस्टम है, how you are going to approach it. तो वहां क्या आप quantummechanics अप्रोच कर सकते हो कि नहीं, quantummechanics को लगा सकते हो कि नहीं, बाउंड्री कंडीशन लगा सकते हो कि नहीं, तो ये सारी चीजें वहाँ ये सेकेंड लेवल पर चेक करते हैं, ability to learn advance topic. यहाँ वो तो आपकी लर्निंग एबिलिटी देखते हैं, ये नहीं देखते हैं कि आपको कितना आता है, ये देखते हैं कि आप कितना सीख सकते हो। So this is very important thing. And third and the most important part is your attitude. Attitude is most important part. If मैं, अगर मैं एटीट्यूड की बात कर रहा हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप कितना स्मार्ट हो और किस तरह से आप इंग्लिश बोल रहे हो या फिर बाकी चीजें कर रहे हो। No, attitude means how much you are modest and how much you are honest. So this two thing is very important. मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ। सपोज आप इंटरव्यू के लिए गए और आपने उस इंटरव्यू के लिए जो अपना सीवी बनाया है और जो अपना प्रोजेक्ट किया है उसमें कोई ऐसी बातें कह दी जिसके बारे में आपको कुछ भी नहीं पता है। इन जनरल स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अपनी जो सीवी बनाते हैं उसमें बड़ी-बड़ी बातें लिख देते हैं, बड़े-बड़े जार्गन्स थ्रो कर देते हैं, और फिर उस वहाँ से क्या प्रॉब्लम होता है, वहाँ से रियल प्रॉब्लम ये होता है कि जो आपने वहाँ पर लिखा है उसके भी आंसर आप नहीं दे सकते हो। तो आपको ये निश्चित रूप से पता होना चाहिए कि आपके अंदर क्या एबिलिटी है, और प्लीज कभी भी झूठ नहीं बोलनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जो भी बोर्ड में लोग बैठे हुए हैं वो सारे फेज से क्रॉस किए हुए हैं, उन्हें सारा पता है। सो ऑब्वियसली मेनली स्टूडेंट्स अपने प्रोजेक्ट को लेकर, अपने स्पेशलाइजेशन को लेकर बढ़ा चढ़ाकर बातें करते हैं, जो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। जो आप हो आप उसे ही वहाँ पर प्रेजेंट करना चाहिए। तो ये तीन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, अगर आपके अंदर है तो निश्चित रूप से आपका जो भी स्कोर कार्ड है गेट का या फिर जो भी आपकी रैंक jest में आने वाली है, उसके बेसिस पर आपको बेटर टू बेटर इंस्टीट्यूट में एडमिशन हो सकता है। बट थिंग इज दैट कि आपको ये सारे तीनों के तीनों पॉइंट बहुत ही अच्छे से दिमाग में रखना है। So students, Pravegaaeducation have started interview support program, जिसमें हम वीडियो तो लॉन्च करेंगे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर इंटरव्यू के लिए, साथ-साथ आपकी मॉक इंटरव्यू भी की जाएगी। So students, welcome to our interview support program and just go through your all topics और बाकी सारे टॉपिक और, और बाकी सारे नोट्स को रिवाइज कीजिए and just crack the interview. Thank you.